आप देख रहे हैं JK News Today और मैं हूं रमन सैनी। किसी भी जगह की अगर कोई लाइफलाइन होती है तो वो लाइफलाइन होती है रेलवेज या फिर रोड ट्रांसपोर्ट। लेकिन अगर हम kashmir घाटी की बात करें तो kashmir घाटी अभी रेलवे से पूरी तरीके से भारत के अन्य हिस्सों से जुड़ नहीं पाई है और ऐसे में विकल्प बचता है सिर्फ और सिर्फ Jammu Srinagar राष्ट्रीय राजमार्ग का, यानी कि NH44 का, जो एकमात्र kashmir घाटी के लिए लाइफलाइन है। kashmir घाटी तक किसी भी तरीके का साजो सामान पहुंचाना हो या फिर यात्रियों को Jammu से kashmir पहुंचना हो तो उन्हें इसी NH44 का इस्तेमाल करना पड़ता है। लेकिन पिछले कुछ दिनों से जो Jammu kashmir में वेस्टर्न डिस्टर्बेंस जारी है, उसके चलते Jammu Srinagar राष्ट्रीय राजमार्ग बुरी तरीके से प्रभावित हुआ है और इसका सीधा असर Jammu Srinagar राष्ट्रीय राजमार्ग पर सफ़र करने वाले यात्रियों पर पड़ रहा है। दरअसल वेस्टर्न डिस्टर्बेंस के चलते आए दिन भारी बारिश और भूस्खलन के चलते Jammu Srinagar राष्ट्रीय राजमार्ग बंद रहता है, यातायात को अवरुद्ध कर दिया जाता है और ऐसे में यात्री Jammu से Srinagar या फिर kashmir घाटी से Jammu की तरफ आगे नहीं बढ़ पाते हैं। ऐसे में उनके पास मात्र एक विकल्प होता है और वो विकल्प होता है एयर ट्रैवल का। लेकिन जो सरकारी बाबू लगातार इस बात को लेकर दावे कर रहे थे कि Jammu और Srinagar में जिस स्तर पर अब एयरपोर्ट्स को विकसित किया जा रहा है, यहाँ पर जो प्लेन्स की संख्या है उनमें उनकी उनमें काफ़ी बढ़ोतरी हो रही है। इसको देखते हुए ये दावे किए जा रहे थे कि Jammu और Srinagar का फेयर जो है तीन साढ़े तीन हज़ार रुपये से ज़्यादा किसी भी मौके पर नहीं होने दिया जाएगा। लेकिन इस समय जो यात्री Jammu से Srinagar या Srinagar से Jammu का सफ़र एयर ट्रैवल के माध्यम से कर रहे हैं, क्योंकि ज़्यादातर समय Jammu Srinagar राष्ट्रीय राजमार्ग बंद रहता है क्योंकि मौसम ख़राब है और आने वाले दो चार दिनों तक मौसम कमावेश इसी तरीके से बना रहेगा, तो जो लोग एयर ट्रैवल कर रहे हैं इस समय Jammu और Srinagar के बीच में, उन्हें कितना किराया अदा करना पड़ रहा है और सरकारी दावे आखिरकार क्या थे, वो भी आप एक बार देख लीजिए। Jammu kashmir की सरकार लगातार इस बात को लेकर दावा कर रही थी कि जिस तरीके से Jammu और Srinagar एयरपोर्ट का विकास किया गया है और नंबर ऑफ फ्लाइट्स को बढ़ाया गया है, इसे देखते हुए आने वाले समय में Airfare जो होगा, यानी कि जो हवाई जहाज़ का किराया होगा, वो Jammu से और Srinagar के बीच में तीन साढ़े तीन हज़ार रुपये से ज़्यादा किसी भी वजह से नहीं होगा। लेकिन इस समय जब सबसे ज़्यादा ज़रूरत है लोगों को एयर ट्रैवल की, क्योंकि हाईवे अक्सर बंद रहता है और ऐसे में एकमात्र जो साधन बचता है वो है एयर ट्रैवल। और ऐसे में जब लोगों को ज़रूरत है तो आखिरकार एयर कंपनीज जो हैं वो किस तरीके से लोगों से पैसा वसूल रही हैं वो हम आपको लिस्ट के जरिए दिखाना चाहते हैं। Jammu से Srinagar की अगर आप फ़्लाइट देखेंगे तो इस समय आज के जो कल के दिन की फ़्लाइट है उसमें इंडिगो की फ़्लाइट जो है वो इस समय दस हज़ार दो सौ तिहत्तर रुपये चार्ज कर रही है। इसी तरीके से शाम छः बजे की भी पौने सात बजे की जो फ़्लाइट है वो भी दस हज़ार दो सौ तिहत्तर रुपये चार्ज की जा रही है। इसके साथ साथ में एयर विस्तारा की जो फ़्लाइट है वो ग्यारह हज़ार छः सौ बारह रुपये चार्ज कर रही है। एयर india की जो फ़्लाइट है वो बारह हज़ार एक सौ तिरसठ रुपये चार्ज कर रही है। स्पाइस जेट की जो फ़्लाइट है वो पंद्रह हज़ार नौ सौ चौरानवे रुपये जो है चार्ज की जा रही है। और ये जो प्राइस हैं ये बेसिक बेसिक प्राइसेस हैं और इसमें जब आप सर्विस चार्जेस ऐड कर देते हैं तो करीबन करीबन डेढ़ से दो हज़ार रुपया और एयर टिकट के अंदर बढ़ जाता है। तो यानी कि कुल मिलाकर अगर आप देखेंगे तो जो ग्यारह हज़ार की टिकट है, साढ़े ग्यारह हज़ार की टिकट है, वो करीबन तेरह हज़ार के आसपास में इस समय आपको Jammu से Srinagar के बीच में मिलेगी। जबकि जो ट्रैवल का डिस्टेंस है, एयर ट्रैवल का डिस्टेंस है, वो डेढ़ सौ किलोमीटर है और अगर हावरिंग डिस्टेंस भी हम इसमें डाल देते हैं तो करीबन एक सौ साठ, एक सौ पैंसठ किलोमीटर का जो एयर ट्रैवल है, जिसके लिए आपको इस समय तेरह हज़ार रुपये के आसपास में पे करना पड़ रहा है। जबकि अगर आप Jammu से दिल्ली तक के लिए सफ़र करते हैं, जिसका डिस्टेंस करीबन 505 किलोमीटर के आसपास में है, वहाँ की जो नॉर्मल रूटीन फ्लाइट है वो चार से पाँच हज़ार के बीच में आपको मिल सकती है। तो Jammu Kashmir में जो दावे किए जा रहे थे कि एयर फेयर नहीं बढ़ने दिया जाएगा, उसका आखिरकार इस समय, इस मौसम में जब सबसे ज़्यादा ज़रूरत है एयर ट्रैवलर्स को, तो क्या कुछ सूरत हालात है वो आप साफ तौर पर देख सकते हैं। और हम आपको वो भी बाइट सुनवाते हैं जिसमें खुद Jammu Kashmir के जो ऑफिसर्स हैं वो इस बात को लेकर दावा कर रहे हैं कि Jammu Kashmir में किसी भी हालात के अंदर एयर फेयर नहीं बढ़ाए जाएंगे। तो आइए सुनते हैं।
हमारे यहाँ इस समर्स में या लेट अक्टूबर में आप कहें लगभग 50 सुपर फ्लाइटें Srinagar आती थी। हमारे यहाँ Jammu में 25 से ऊपर फ्लाइटें आ रही हैं। इसमें कई इश्यूज आए। अगर आपकी फ्लाइटें बढ़ जाएंगी तो सीट्स बढ़ जाएंगी, सीट्स बढ़ जाएंगी तो आपके फेयर्स बहुत नहीं बढ़ेंगे। आपने शायद पहली बार देखा होगा Jammu Kashmir के इतिहास में कि इस बार सर्दियों में आपके भाड़े Jammu और Srinagar के, और खासकर Srinagar के, बिकॉज वहाँ ज़्यादा बर्फ़ पड़ती है, लगभग वही रहे जो साल भर होते हैं। उसके अलावा भी आप अगर साल भर फेयर मार्क करें, चार से पाँच हज़ार रुपये हुए एवरेज फेयर दिल्ली का रहा, जो कि नॉर्मल है india में, जो एक घंटे की फ्लाइट का होता है। तो हमारे फेयर नॉर्मलाइज हो गए, हमारे फेयर रैशनलाइज हो गए और स्टेबल रहे, जिस कारण लोगों को दिक्कतें नहीं आई।
तो आपने Jammu Srinagar राष्ट्रीय राजमार्ग का सूरत हालात भी देखा, Jammu Kashmir के अंदर जो ऑफिसर्स हैं उनके दावे भी सुने, लेकिन वो दावे किस तरीके से खोखले नज़र आ रहे हैं वो एयरफेयर की सूची से आप साफ अंदाज़ा लगा सकते हैं। और इन सब चीज़ों का अगर किस किसी पर सबसे ज़्यादा असर पड़ रहा है तो वो है Jammu से Kashmir और Kashmir से Jammu आने वाले यात्रियों का, क्योंकि उन्हें न केवल कई कई दिनों तक हाल्ट करना पड़ रहा है क्योंकि रास्ते बंद रहते हैं, और अगर उन्हें एयर एयर ट्रैवल करना पड़े तो उसके लिए भी उन्हें ज़्यादा कीमत चुकानी पड़ रही है। कैमरा पर्सन काकाराम के साथ Raman Saini, JK news today.